हाँ भाई, गुड मॉर्निंग। अब स्टार्ट करते हैं। सभी लोग कॉपियाँ बंद कर दीजिए। भाई, कानों में हवा जा रही है क्या? आवाज़ नहीं जा रही है? हो गया सबकी? बस किसी से प्रॉपर पूछ नहीं रहे हैं, बस आप साथ के साथ बोलते रहिएगा। हाँ, हम लोगों का चैप्टर था बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर। कॉपी कोई नहीं खोलेगा, अपने को जितना याद है बस क्रॉस चेक करते रहिए कि आप कितना पढ़ के आए हैं। सही है। बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर में अगर मैं सबसे पहले बात करता हूँ, BJT को अगर मैं लेकर चलता हूँ तो मैंने कहा भी था यहाँ से इसके फुल फॉर्म क्या थी, बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर, यही होता है। ठीक, ये होती है आपकी फुल फॉर्म। फिर दूसरी बात मैंने कही यहाँ पे सबसे पहले कि ये कैसी डिवाइस थी, सेमी कंडक्टिंग डिवाइस थी। और सेमी कंडक्टिंग डिवाइस है तो फिर मुझे समझ आता है कि ये कैसी डिवाइस होती है आपकी, एक्टिव डिवाइस होती है। ठीक है, एक्टिव के साथ दूसरी बात ये भी याद रखिएगा कि ये कैसी डिवाइस होती है, नॉन लीनियर होती है और यूनिलैटरल डिवाइस होती है। यूनिलैटरल मतलब अगर मैं बैटरी की पोलैरिटी को चेंज करूं, बाहर भगा दूंगा, करंट की डायरेक्शन को चेंज कर दूं तो डिवाइस का ऑपरेशन भी क्या हो जाएगा आपका, सेम हो जाएगा, वो चेंज हो जाएगा। तो यूनिलैटरल भी होती है। ठीक है, फिर उसी तरह से अगली बात हमने क्या कही थी कि ये कैसी डिवाइस होती है आपकी, नॉन लीनियर डिवाइस होती है, अरेखीय युक्ति एक होती है। ठीक, फिर इसी के बाद के बेसिस पर फिर हमने अगली बात कही थी कि कैसी डिवाइस होती है, करंट कंट्रोल्ड डिवाइस होती है, यही था। इसी को हमने और इलेबरेट किया था तो फिर हमने कहा था कि ये क्या होता है आपका, करंट कंट्रोल्ड करंट सोर्स होता है। ठीक है, कि ये क्या होता है, करंट कंट्रोल्ड करंट सोर्स होता है। इसी के बेसिस पर, करंट कंट्रोल्ड करंट सोर्स के बेसिस पर ही फिर मुझे समझ आया था कि यहाँ से हमने कहा था कि करंट कंट्रोल्ड है, इसका मतलब इनपुट क्या है, करंट है। आ, यहाँ से हमने कहा था कि सोर्स भी करंट का ही है, इसका मतलब आउटपुट भी क्या है आपका, करंट ही है। ठीक, फिर अगली बात पर हम बढ़े, हमने कहा कि ये कैसा था, बाइपोलर था। अब बाइपोलर का मतलब क्या होता है कि यहाँ पर क्या है आपके दो चार्ज कैरियर होते हैं, यही था, बोलते सब लोग रहे हैं। दो चार्ज कैरियर कौन कौन से, स्टैंडर्ड कहूँ तो मेजोरिटी और माइनॉरिटी, और ये मेजोरिटी माइनॉरिटी कौन होंगे, इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स होंगे। दोनों में से एक मेजोरिटी होगा तो दूसरा ऑटोमेटिक माइनॉरिटी होगा। इसी बात को पकड़ते हुए हमने कहा था कि BJT में माइनॉरिटी होता है, था। फिर माइनॉरिटी के बेसिस पर हमने बात की कि माइनॉरिटी है मतलब लीकेज होगा, लीकेज है इसका मतलब फिर डिले भी होगा, डिले होगा साथ के साथ पावर का कंजप्शन भी ज़्यादा होगा। ठीक है, कि यहाँ हमने कहा था पावर कंजप्शन भी ज़्यादा होगा। पावर कंजप्शन के साथ, क्योंकि मुझे पता है कि लीकेज माइनॉरिटी के कारण है, और माइनॉरिटी एक ऐसा पैरामीटर है जिस पर सिर्फ किसका इफेक्ट आता है आपका, टेम्परेचर का आता है। तो इसीलिए हमने कहा था कि BJT कैसा होता है, लेस थर्मल स्टेबल कहो या फिर हाई टेम्परेचर सेंसिटिव कहो, एक ही मीनिंग इन दोनों बातों का होता है कि हाई टेम्परेचर सेंसिटिव या फिर लेस थर्मल स्टेबल होता है, यही था। ठीक, अब इसके बाद अगली बात पर जब हम बढ़े थे, आगे के पॉइंट्स पर जब हम बढ़े थे, तो हमने कहा कि BJT के लिए जो गेन और बैंडविड्थ का प्रोडक्ट होता है वो कैसा होता है, कांस्टेंट होता है। और एफईटी के कंपैरिजन में देखूं तो ये कांस्टेंट वैल्यू कैसी होगी, ज़्यादा होगी। और इसीलिए BJT एक कैसा एम्पलीफायर होता है, अच्छा एम्पलीफायर होता है, बेटर एम्पलीफायर होता है। इतना था। फिर इसी में और आगे बढ़े थे तो मैंने कहा था कि BJT के लिए जो अपना गेन होता है वो कैसा होता है, हाई होता है, कि गेन का जो वैल्यू आता है वो कैसा आता है आपका, ज़्यादा आता है। गेन ज़्यादा था तो मैंने साफ कहा कि बैंडविड्थ कैसी हो जाएगी, लो हो जाएगी, कम हो जाएगी। सही है। ट्रांजिस्टर को या BJT को बनाने का जो मेन एप्लीकेशन था वो क्या था हमारा, एम्पलीफिकेशन था, सिग्नल की स्ट्रेंथ को बढ़ाना था, उसके एम्पलीट्यूड को बढ़ाना था, यही था। तो ये तो हमारे बेसिक सबसे पहले क्वेश्चन है जो एग्जामिनेशन में हमें पूछे जाते हैं, इंट्रोडक्टरी क्वेश्चंस। सही है। क्या था? तो वो तो सारा ही आ जाएगा ना। डिले ज़्यादा था, कहाँ गया, डिले ज़्यादा होगा, देर ज़्यादा लगेगी, तो इसका मतलब स्पीड कैसा हो जाएगा आपका, कम हो जाएगा। तो स्विचिंग स्पीड अपने आप क्या हो जाएगा आपका, स्लो या लो हो जाएगा। सही है। क्या हुआ, कुछ गड़बड़ है? हाँ, आगे बढ़ते हैं तब पूछते हैं। ठीक है, इसके बाद फिर हमने कहा था कि और कुछ फिजिकल स्ट्रक्चर पर हम BJT के चले थे, बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर के चले थे। कॉपी कोई नहीं खोलेगा, बस खुद को चेक करते रहें। ठीक है, चाहे ऑनलाइन वाले स्टूडेंट हों चाहे ऑफलाइन वाले हों, खुद को चेक करते रहें। बाहर जाना है, फिर लव बर्ड्स बने रहना दोनों बाहर पे। चलिए, फिजिकल स्ट्रक्चर की अगर मैं बात करता हूँ तो सबसे पहले बात कही कि कितने टर्मिनल होते हैं, तीन टर्मिनल होते हैं। ठीक है, तीन टर्मिनल के साथ जंक्शन की बात करता हूँ तो दो जंक्शन होते हैं। वैसे सॉरी हाँ, कभी तुम दोनों भाई बहन हो तब जो ज़्यादा समस्या हो जाएगी, क्या बोल दिया, पर इस सबसे वैसे ज़्यादा समस्या होगी जहाँ तक मुझे अपना एक्सपीरियंस कहता है। ठीक है, तो अब अगर तुमने भाई बहन बातें की तो मैं तुमसे सही में राखी बंधवा दूंगा। ठीक है, तो इसलिए बातें मत करना अगर ये चाह रहे हो कि जीवन में कुछ अच्छा हो आगे। ठीक है, तीन टर्मिनल होते हैं, कौन कौन से होते हैं? पहला टर्मिनल होता है एमीटर, दूसरा होता है बेस और तीसरा टर्मिनल होता है आपका कलेक्टर। ठीक है, मुझे क्वेश्चन पूछता है सबसे ज़्यादा डोपिंग कहाँ होती है? एमीटर पर। सबसे बड़ा साइज किसका होता है? कलेक्टर का होता है। और अगर मुझे पूछे कि डोपिंग भी कम और साइज भी कम, तो वो दोनों किस केस में होते हैं? बेस के केस में होते हैं। ठीक है, कारण आपको बताए हुए हैं।
जंक्शन की बात करता हूं तो मैंने साफ साफ कहा था एक जंक्शन एमीटर और बेस के बीच में होता है और दूसरा जंक्शन कलेक्टर और बेस के बीच में होता है। फिर इसी के बाद मैंने आपको समझाया था कि अगर मैं इसके ऑपरेटिंग रीजन और एप्लीकेशन की बात करता हूं तो मैंने सिंपल कहा था सबसे पहला केस कि अगर दोनों जंक्शन पर फॉरवर्ड बायस है तो फिर ट्रांजिस्टर कैसे काम करता है, सैचुरेशन रीजन में काम करता है। फिर मैंने दूसरी बात यहीं से कही कि दोनों जंक्शन अगर मेरे रिवर्स बायस में है तो ये कैसे करता है, कट ऑफ रीजन में काम करता है। फिर तीसरी बात मैंने कही कि एमीटर बेस फॉरवर्ड और कलेक्टर बेस रिवर्स में है तो फिर ट्रांजिस्टर का कौन सा रीजन होता है, एक्टिव रीजन होता है। और लास्ट कहा था इसी का अपोजिट कि पहला रिवर्स और दूसरा फॉरवर्ड, ठीक है। तो ये क्या आ जाता है आपका, फिर इनवर्स एक्टिव रीजन आ जाता है, याद रखना है ऐसे, ठीक। फिर इसके बाद मैंने बात कही थी कि दो रीजन ऐसे होते हैं जो हमारे कहाँ यूज होते हैं, स्विचिंग या डिजिटल सर्किट में यूज होते हैं। कौन कौन से थे आपके, सैचुरेशन था और दूसरा कौन सा था, कट ऑफ था। सैचुरेशन की बात करता हूँ तो एक ऑन स्विच की तरह यूज होता है, ठीक है, और कट ऑफ की बात करता हूँ तो एक ऑफ स्विच की तरह यूज होता है। वहीं अगर एक्टिव रीजन की बात करता हूं तो इस रीजन में ट्रांजिस्टर क्या करता है, एम्पलीफिकेशन करता है। वहीं अगर इनवर्स एक्टिव की बात करता हूं तो यहाँ क्या होता है आपका, एटेन्यूएशन होता है, एम्पलीट्यूड लेवल आपका डिक्रीज होता है। यही था। तो ये आप लोगों का क्या आ गया था, फिर दो जंक्शन और तीन टर्मिनल आ गए थे। इसी से आगे मेजर मेजर बातों पर चल रहा हूँ, माइनर बातों को नहीं लेकर चल रहा हूँ। इसके बाद मैंने कहा था कि ट्रांजिस्टर को जब हमने देखा था तो हमारे पास दो टाइप के ट्रांजिस्टर होते हैं या दो टाइप के BJT होते हैं। वो भी किसके बेसिस पर थे, आपके फिजिकल स्ट्रक्चर के बेसिस पर थे, क्योंकि सेमीकंडक्टर कैसे लग सकता है, अल्टरनेट लेयर में लगता है, पहला पी तो दूसरा एन लगता है। तो ये दो टाइप के जो ट्रांजिस्टर आपके आए थे, हमने साफ साफ कहा था, पहला था आपका एनपीएन और दूसरा था आप लोगों का पीएन और पी, यही होता है। अब हमें एग्जाम में क्वेश्चन देता है इनके सिंबल को पहचानने का, तो आपने कहा कि ऐसे देखकर हम ये बता देते हैं कि ये ट्रांजिस्टर है, ठीक है, इतना देखकर हमें ये समझ आ गया कि ये ट्रांजिस्टर है। अब पहचानना ये है कि एनपीएन है या पीएनपी है, ठीक। जिस टर्मिनल पर एरो लगा होता है उस टर्मिनल को क्या कहते हैं, एमीटर। कभी भी बीच वाले टर्मिनल पर एरो नहीं होगा, ये कौन सा होता है, बेस टर्मिनल होता है। जो ये ढलान की लाइन वाले, स्लांट लाइन वाले दो टर्मिनल होते हैं, एरो इन दोनों में से किसी एक पर होगा। अब देखो ध्यान से, जिस पे एरो होगा वही एमीटर होगा, बाकी तीसरा जो बचा वो कौन होगा, कलेक्टर होगा। तो अब मैंने कहा एन पी एन, ठीक है, तो एन पी एन है तो एरो कैसा आएगा, बाहर को। अब ये बाहर नीचे भी हो सकता है, ऊपर भी हो सकता है, कहीं भी हो सकता है, बस जहां ये एरो लगा होगा वही मेरा एमीटर हो जाएगा, बाकी तीसरा कलेक्टर। ऐसे यहाँ बात कर तो P मतलब आपका अंदर पानी पीना है तो इनवर्ड आ जाएगा, सही है। तो ये अंदर को आप यहाँ भी लगा सकते हैं और यहाँ भी लगा सकते हैं। जिस टर्मिनल पर एरो होगा वो एमीटर। ट्रांजिस्टर में एरो क्या रिप्रेजेंट करता है आपके? एमीटर करंट की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, उत्सर्जक धारा की दिशा को प्रदर्शित करता है। अब इनके लिए मैंने यहाँ से फिर डायोड इक्विवेलेंट सर्किट भी बनवाए थे। एन पी एन था, मुझे पता है डायोड का एन कैसे रिप्रेजेंट होता है, इस प्लेट से रिप्रेजेंट होता है। फिर पी था तो ये एस है, तो ये बन गया आपका एन पी एन। फिर ऐसे अगर मैं देखता हूँ पी एन पी, तो सिंपल डायोड का ये पी और फिर एन। फिर ऐसे ही ये आपका पी एन पी था, तो ऐसे ये डायोड इक्विवेलेंट सर्किट भी आया था, ऐसे था कुछ। फिर इसके बाद बात आई थी कि ट्रांजिस्टर की कितनी कॉन्फ़िगरेशन होती हैं, ठीक है। तो हमने कहा था कि किसी भी बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर को मैं तीन तरीके से कॉन्फ़िगर कर सकता हूँ, ठीक है, तीन तरीके से यहाँ पर बैटरी को लगा सकता हूँ। और बैटरी को लगाते टाइम आपको समस्या याद होगी कि ट्रांजिस्टर के टर्मिनल थे तीन, बैटरी लग रही थी दो, और उसके हिसाब से टर्मिनल कितने हो रहे थे चार। तो चार टर्मिनल को तीन के साथ जोड़ना है तो एक टर्मिनल क्या करना पड़ेगा, दोनों बैटरी पर कॉमन रखना पड़ेगा। उस हिसाब से फिर मुझे समझ आया कि तीन कॉन्फ़िगरेशन होती है। अब कॉमन लेना था तो मैंने साफ कहा, पहली बार मैंने बेस को कॉमन लिया, दूसरी बार मैंने एमीटर को कॉमन लिया और तीसरी बार मैंने कलेक्टर को कॉमन लिया। तो यही मेरी तीन कॉन्फ़िगरेशन हो जाती हैं, कॉमन बेस, कॉमन एमीटर और कॉमन कलेक्टर, ठीक। अब इनसे रिलेटेड अगर मैं क्वेश्चंस की बात करता हूं तो पहला क्वेश्चन तो ये खुद देता है मुझे, भाई कॉमन बेस की बात करूंगा तो कौन सा टर्मिनल कॉमन है मेरा, बेस है। यहां मुझे पूछेगा कि कॉमन या ग्राउंड कौन है, एमीटर। यहां कॉमन या ग्राउंड कौन है, कलेक्टर। अब बात आती है मुझे पहचानने की, ये तो कॉमन टर्मिनल था। फिर हमारे पास दो क्वेश्चन ये आते हैं कि इनपुट कौन से टर्मिनल पर होगा और आउटपुट कौन से पर होगा, ठीक है। हर केस में यही दो क्वेश्चन फिर मेरे रह जाते हैं, इनपुट और आउटपुट के। दिमाग और कान खोले रखना, सब कुछ खुद से याद आ जाएगा। अब हाँ देखें, आपको एक बात याद रखनी है, ठीक है। मुझे पता है कि बेस मेरा कैसा टर्मिनल था, अबे लोएस्ट डोपिंग और सबसे छो-, छोटे साइज वाला था, कॉमन तो वो एक केस में है, ठीक है। बेस की जो बात थी क्या था, डोपिंग भी कम होता है और साइज भी कैसा होता है, छोटा होता है। तो हमेशा याद रखें कि डोपिंग भी कम है, साइज भी कम है, इससे मैं कभी भी आउटपुट को नहीं लूंगा, सही है, क्योंकि दोनों चीजें कम हैं इसकी, तो इससे कभी आउटपुट नहीं आ सकता है, पहली बात। दूसरी बात आपको याद रखना है कि अब मेरे पास बचे दो टर्मिनल, कलेक्टर और एमीटर। तो अब बात आती है कि सर अगर ये दोनों टर्मिनल मेरे पास बचते हैं तो मुझे आउटपुट कौन सा लेना है। अगर ये दो टर्मिनल आपके पास बचते हैं तो आपका चार्ज कैरियर जाता कहाँ था एमिट होके, कलेक्टर पे। तो इन दोनों के केस में आपको प्रीफर किसको करना है, कलेक्टर को। अपनी बात फिर से रिपीट कर रहा हूं कि बेस से आउटपुट नहीं आ सकता है, ठीक है, और कलेक्टर और एमीटर में से एक छांटना है तो कौन सा छांटना है, कलेक्टर। अब देखो, अब आप खुद बताएंगे, पहले केस में अगर मैं लेकर चलता हूं, फर्स्ट केस में अगर हम देखते हैं तो कॉमन कौन है, कौन बचे अब दो, कलेक्टर और एमीटर। आउटपुट कहां से आएगा, कलेक्टर से, तो इनपुट खुद पता चल गया कौन है, एमीटर। ऐसे कॉमन एमीटर था तो बचे दो कौन, बेस और कलेक्टर। बेस आउटपुट हो नहीं सकता, मतलब आउटपुट कौन है, कलेक्टर, तो इसका मतलब इनपुट कौन है, बेस है। अरे हो जाएगा। तीसरे केस में कौन है कॉमन, दो कौन बचे, बेस और एमीटर। बेस आउटपुट हो नहीं सकता, मतलब एमीटर आउटपुट है, तो इस हिसाब से इनपुट कहाँ है, बेस पे। निकल गए। अब मुझे इनपुट करंट पूछेगा तो आई ई, आउटपुट पूछेगा तो आई सी, यहाँ आई बी, यहाँ आई सी, ये आई बी और ये आई बी, निकल जाएगा। मुझे इनपुट वोल्टेज पूछेगा तो टर्मिनल एक ये है, इसके साथ ये देखूंगा, आउटपुट पूछेगा तो इसके साथ ये देखूंगा। हर केस में अगर मुझे इनपुट वोल्टेज या आउटपुट वोल्टेज पूछता है तो मैं इस हिसाब से लिख सकता हूँ। आ जाएगा, ये भी हो गया। दूसरी बात आती है मेरे इनपुट और आउटपुट के इम्पिडेंस की या रेजिस्टेंस की। तो आपको सिंपल सी बात याद रखनी है, इनपुट रेजिस्टेंस की बात कर रहा हूँ, सीक्वेंस यही लेकर चलना है बी ई सी। अगर कुछ नहीं समझ आ रहा है, वो रटने वाली बात आ चुकी है, तो आपको याद रखना है कि सबसे पहले लो होता है, फिर मीडियम होता है और फिर हाई होता है। हाई पे पहुंचा था तो हाई से ही आगे की कहानी को स्टार्ट भी करूंगा। मैंने कहा कि इसके बाद मुझे आउटपुट का रेजिस्टेंस देखना है, तो हाई पे पहुंचा था, हाई, फिर मीडियम और फिर बस निकल तो गया पूरा। ठीक है, अगर समझ के नहीं आया था तो फिर मुझे रट के याद हो गया कि लो मीडियम हाई, फिर हाई से मीडियम लो, खत्म। सही है। फिर उसके बाद बात आती है कि इनके केस में मुझे एक क्वेश्चन तो प्रॉपर याद रहता है कि कॉमन एमीटर की अगर मैं बात करता हूँ, ये एक ऐसी कॉन्फ़िगरेशन होती है जिसको मैं सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ। क्यों? क्योंकि दोनों एम्पलीफिकेशन हो सकते हैं या पावर गेन सबसे हाईएस्ट होता है। ठीक है, तो यहाँ तो दोनों एम्पलीफाई होते हैं। अब मुझे पूछा कि कॉमन बेस में सिर्फ कौन एम्पलीफाई होता है और कॉमन कलेक्टर में सिर्फ कौन एम्पलीफाई है। आपने कहा कॉमन कलेक्टर सी और सी फोर करंट, यहाँ सिर्फ करंट एम्पलीफाई होगा। यहाँ कॉमन बेस बी है, इसी को थोड़ा सा आप रिलेट कर लें कि बी से ही मैंने क्या लेकर चल लिया, वोल्टेज लेकर चल लिया, तो यहाँ सिर्फ वोल्टेज एम्पलीफाई होगा। निकल गया। ठीक है, तो पावर गेन सबसे ज़्यादा इसका, फिर इसका और फिर इसका। फेज इन्वर्जन की बात करेगा तो सिर्फ किस में आता है, कॉमन एमीटर में 180 डिग्री का फेज शिफ्ट होता है। तो ये थे तीनों कॉन्फ़िगरेशन, ये भी हो गया। अब देखें, अब मुझे दूसरी समस्या आती है कि थ्योरेटिकल डेटा तो रट लिया, बात आती है कि जब मुझे इक्वेशन लिखनी होती है तो हमारे पास तीन कॉन्फ़िगरेशन थी। ठीक है, कोई भी इक्वेशन रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, खुद निकल के आएगी। Common base, Common emitter, common collector, यही था, ठीक। अब मुझे करंट की इक्वेशन बतानी इनके लिए कि इनके लिए करंट की इक्वेशन क्या होगी। अब दिमाग में एक बात पहले याद रखना, यहाँ कौन कॉमन है, यहाँ और यहाँ। मैंने इन्हीं तीनों के एक एक नाम और कहे थे कि ग्राउंडेड बेस, ग्राउंडेड एमीटर और ग्राउंडेड कलेक्टर। मतलब बेस ग्राउंड है, यहाँ एमीटर ग्राउंड है, यहाँ कलेक्टर ग्राउंड है। तो ग्राउंड का मतलब क्या होता है, अगर मैं नॉर्मल समझूँ तो जीरो समझता हूँ, यही होता है। तो इसका मतलब आपको एक बात याद रखनी है कि जिस टर्मिनल को कॉमन कहा है वो टर्मिनल मेरे पूरे इक्वेशन में नहीं आएगा, ठीक। एक मिनट, तभी मैं कहूँ सर भारी क्यों हो रहा है, ये हीटअप होता है ना। हाँ चलिए, तो बेस हो गया, एमीटर हो गया और कलेक्टर हो गया। हम लोग बचपन से एक बात और पढ़ते हैं, जैसे हम लाइन की क्वेश्चन पढ़ते थे क्या होता था, y is equals to m into x plus, यही तो होता था। ये x को वैल्यू को रखता था, हमारे पास बचपन में छठी सातवीं में क्वेश्चन भी आते थे कि ऐसे टेबल बना के क्वेश्चन देता था, ठीक है, नहीं देता था। यहाँ आपको x और y ऐसे, x की वैल्यू रख के आपको दे देता था वन टू ऐसे, और आपसे क्वेश्चन पूछा होता था कि y की वैल्यूज कितने होंगी, तो हम यहाँ रखते जाते थे, इसको सॉल्व करते थे, वो वैल्यू रखते। इसका मतलब जो मुझे गिवन है या जो मैं दे चुका हूँ वो मेरा क्या है, इनपुट है, और जो मेरा अब निकल के आएगा वो मेरा क्या है। तो मुझे एक बात बचपन से ही इनडायरेक्टली समझाई जा रही है कि इनपुट हमेशा राइट साइड में लिखा जाता है, जबकि आउटपुट हमेशा एक्स वो लेफ्ट साइड में लिखा जाता है। तो मुझे एक बात याद है कि इधर आउटपुट आना है और उधर इनपुट आना है। अब देखो कॉमन बेस है तो बेस तो ग्राउंड हो गया, ठीक है। इन अब दो कौन से बचे, एमीटर और कलेक्टर। आउटपुट कहाँ से आएगा, तो आई सी बराबर, इनपुट कहाँ है, एमीटर पे, इतना छोड़ दिया। अभी कॉमन एमीटर के केस में मैंने देखा एमीटर है तो आउटपुट कहाँ से आएगा, इनपुट, ठीक है। कॉमन कलेक्टर है तो आउटपुट और इनपुट। करंट गेन हमारे पास होते थे अल्फा, निकल गया। और ये तो हमारा क्या था, आइडियल केस था। फिर मैंने कहा था आपसे कि कुछ ना कुछ लीकेज भी होता है प्रैक्टिकल। तो पहले केस में कहा I C B naught, C B मतलब कॉमन बेस और लीकेज। कॉमन एमीटर था तो आपने कहा I C E naught, common collector था तो आई सी सी नॉट हो जाएगा। तो ये तीनों हमारी इक्वेशन थी। तीनों केसेस में मैंने एक और बात कही कि यहीं से अगर मैं लेकर चला था आइडियल केस तो ये था, लीकेज जीरो कहा था, और यहीं से तीनों करंट गेन भी आप निकाल सकते हैं। अल्फा बराबर आई सी अपॉन आई ई, यहाँ से देखोगे तो बीटा बराबर आई सी अपॉन आई बी, ऐसे यहाँ से देखूंगा तो गामा बराबर I E upon I B, ठीक है। यहाँ अल्फा की जो वैल्यू आती है वो कैसे आती है, एक से कम आती है, ठीक है। स्टैंडर्ड कितना था, 0.98 था, ठीक है। बीटा की वैल्यू कितनी होती है, 20 से लेकर 500 होती है, ठीक है। और ये बीटा प्लस वन होता था तो आप ऐसे भी कह सकते हैं कि 21 से 501 या ग्रेटर देन क्या होता आपका, बीटा से होता है, यही था। फिर बात आई थी अल्फा बीटा गामा के रिलेशन की। हमने कहा कि अल्फा बराबर beta upon one plus beta. जब अल्फा निकालोगे तो प्लस करना है, बीटा निकालोगे तो माइनस कर देना है, ठीक है। यहाँ प्लस तो यहाँ माइनस। फिर गामा की बात आई तो गामा बराबर क्या होता है, वन प्लस बीटा। तो ये अल्फा बीटा गामा का रिलेशन भी निकल गया, सही है। इसके बाद एक छोटी सी बात बताई थी कि बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर BJT कितने टर्मिनल थे, तीन टर्मिनल थे। सबसे ज़्यादा डोपिंग एमीटर पर, सबसे छोटा साइज सबसे कम डोपिंग बेस पर, सबसे बड़ा साइज कलेक्टर पर। ट्रांजिस्टर को प्रॉपर ऑपरेट कराने का मतलब है वो एम्पलीफाई कर रहा है, और एम्पलीफाई करने के लिए एमीटर बेस जंक्शन फॉरवर्ड में मतलब एक्टिव रीजन हमें देखना है, और कलेक्टर बेस जंक्शन आपका रिवर्स में होना चाहिए, यही था। हमने कहा था कि एक जंक्शन एमीटर और बेस के बीच, दो जंक्शन कलेक्टर और बेस के बीच, दो जंक्शन थे तो दो जंक्शन थे तो दो ही डिप्लीशन रीजन, एक इधर से बनेगा और एक इधर से बनेगा, यही था। ज्यादा इफेक्ट किसका होता है, रिवर्स का। रिवर्स बढ़ाने से ये रीजन बढ़ते जाता है, जिसके कारण बेस की विड्थ कम होते जाते है, और इसी इफेक्ट को क्या कहते हैं, बेस विड्थ मॉड्यूलेशन या अर्ली इफेक्ट कहते हैं, यही था, ठीक। अगर आपको एक और क्वेश्चन पूछता है, शायद मैंने लिखा है ना हो, वो होती है टर्म आपकी पंच थ्रू, ठीक है। पंच थ्रू का सिंपल मीनिंग क्या होता है कि आप देख रहे थे कि रिवर्स बढ़ाने पर ये बढ़ रहा था और बेस के विड्थ घट रही थी। ऐसी कंडीशन जब ये बढ़ाते बढ़ाते जो बेस की विड्थ थी वो लगभग जीरो आ जाती है, इस स्थिति को ही क्या कहते हैं, पंच थ्रू कहते हैं। यही हमारा क्या होता है, पंच थ्रू होता है। तो ये था आप लोगों का चैप्टर BJT, सही है। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैंने पहले इसीलिए नहीं कही, ये लेक्चर अपलोड नहीं होगा, ठीक है। इतना जो पार्ट था लेक्चर का वो अपलोड नहीं होगा, तो इसलिए।